Hello and Jai Hind student, welcome once again to your own channel Sir Tarun Rupani. Yes, we are live and I am sure आप मुझे देख पा रहे हैं और मुझे सुन भी पा रहे हैं। जी हाँ, प्लीज एक बार कमेंट करके मुझे बता सकते हैं क्योंकि ये लाइव सेशन है और अब हम करने जा रहे हैं केमिस्ट्री का चैप्टर Sulphuric Acid. एक बार लाइक बनता है आपके लिए मेरी तरफ से, क्योंकि आप हैं मेरे साथ इस समय लाइव और मैं, यस, मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूं कि मेरे superstars are really super duper stars. आपके ढेर सारे, यस, आपके इमेंस मैसेजेस आ रहे हैं कि सर आपने बहुत अच्छा किया। हाँ, मैं बहुत सारे कमेंट्स पढ़ रहा था जिसमें लिखा था कि sir so thank you sir, आप फ्री में सारे कंटेंट डाल रहे हैं और हम सब की, यस, ICSE बोर्ड की नैया आपके हाथ में है। So thank you and thank you and thank you for all that, because that trust, that faith that you have on me is, is my power. Yes, जो आप मुझ में एनर्जी देखते हैं, जो मुझ में ये ताकत देखते हैं, वो सिर्फ आपके प्यार की है, वो विश्वास की है जो आपने मुझ पे जताया है। इसीलिए अभी तक इस चैनल पे हम कोई भी पेड कंटेंट नहीं देते हैं। Everything, all lesson videos, all explanations, notes, सब कुछ इस चैनल में आपके प्यार की वजह से इज एब्सोल्युटली फ्री। हाँ, मैं ये वचन तो जरूर दे सकता हूं आपको कि आपको यहां पर बहुत रिसर्च्ड, बहुत एक्सप्लेन्ड डिटेल में कंसेप्ट मिलते हैं। आपको जो यहां पढ़ लिया, मैं इतनी गारंटी के साथ कह सकता हूं कि अगर आपने हमारे साथ पढ़ लिया ये चैप्टर तो आपको इसके बाद कहीं कुछ खोजने की जरूरत नहीं है। आप चाहें तो आप अपनी बुक को भी बंद कर सकते हैं। जी, आप अपनी बुक को भी बंद कर सकते हैं और सब कुछ यहीं से पढ़ सकते हैं, क्योंकि we have followed your course book, जो मोस्ट पॉपुलर बुक्स आपके ICSE सिलेबस में चल रही हैं। ये चैनल सिर्फ और सिर्फ ICSE बोर्ड वालों का चैनल है, याद रखिएगा। इसमें हम किसी दूसरे बोर्ड, ना एनसीईआरटी ना सीबीएसई, कहीं का कोई भी कंटेंट नहीं डालते हैं। सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए, यस, मेरे सुपरस्टार्स के लिए टेंथ वाले और नाइन्थ का कंटेंट ही पढ़ रहा होता है। तो चलिए आज का लेसन राजा, किंग ऑफ ऑल केमिकल्स का करना है। और क्यों है ये, ये sulphuric acid king of chemicals? क्या कहते हैं, क्या कहते हैं, सब्जियों का राजा इस समय आलू है। <laughs> कुछ भी हो घर में आलू बनना चाहिए, हर चीज बनाने में आलू काम आ सकती है। क्या कहते हैं, आलू का चाट, आलू की टिक्की, हाँ उसी तरह से ये हर एक मेजर केमिकल बनाने में काम आने वाला पदार्थ है Sulphuric Acid, इसीलिए इसको कहा गया है किंग ऑफ केमिकल्स। चलिए स्टार्ट करते हैं Sulphuric Acid. तो किंग ऑफ केमिकल्स क्योंकि no other manufactured compound is so यूज्ड, इतना ज्यादा कोई और कंपाउंड की इंडस्ट्रीज में। ये की इंडस्ट्रीज क्या होती हैं? वो इंडस्ट्रीज जो देश के डेवलपमेंट के लिए, ग्रोथ के लिए जरूरी हैं, जैसे iron and steel, cement industry, तो ये की इंडस्ट्रीज हैं, इनका ये एक बेसिक कंपोनेंट है सल्फ्यूरिक एसिड। तो आइए जानते हैं क्या सल्फ्यूरिक एसिड हमें आज ही से पता है? नहीं नहीं, हम सल्फ्यूरिक एसिड का इस्तेमाल तो बहुत पहले से जानते हैं। इंसानों ने सल्फ्यूरिक एसिड का यूज बहुत पहले से करना शुरू कर दिया। शुरुआत में हम सल्फ्यूरिक एसिड को ऑयल ऑफ विट्रल के नाम से जानते थे। क्यों ऑयल ऑफ विट्रल? क्योंकि ये आयरन सल्फेट Fe2SO4 के क्रिस्टल से बनाया जाता था। क्योंकि ये ग्रीन रंग का है, जी हाँ, ये ग्रीन रंग का एक कंपाउंड है क्रिस्टल फॉर्म में Fe2SO4.7H2, इसीलिए इसका नाम रखा गया था ऑयल ऑफ विट्रल। हाँ, एक थिक विस्कस सा ऑयली सा लिक्विड दिखता है ये। आप अपने लैब में गए होंगे तो जरूर देखा होगा, कॉन्सेंट्रेटेड और डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड। एक बात ध्यान दिला दूं, सल्फ्यूरिक एसिड एक कोरोसिव नेचर का एसिड है। प्लीज इसके साथ कोई भी लैब में लापरवाही आप नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि ये एक बहुत ही यस डेंजरस नेचर है इसका, आपकी स्किन को रप्चर कर सकता है जी। तो सल्फ्यूरिक एसिड फ्री स्टेट में भी पाया जाता है। हाँ भाई, फ्री स्टेट में मिनरल्स के रूप में पाया जाता है, जहां पे मिनरल स्प्रिंग्स हैं, स्प्रिंग जहां पे नेचुरल पानी निकलता है वहां पाया जाता है। और कंबाइंड स्टेट में भी पाया जाता है बाइरेट्स के रूप में, है ना, जिसको हम बेरियम सल्फेट कहते हैं, या जिप्सम के रूप में भी पाया जाता है। हाँ हाँ, जिप्सम एक एसेंशियल कंपोनेंट है आ, सीमेंट बनाने के लिए। अब आते हैं सल्फ्यूरिक एसिड और कहां पाया जाता है और कैसे बनता है। तो मैं आपको लैब प्रिपरेशन बता दूं सल्फ्यूरिक एसिड का। लैब में सल्फ्यूरिक एसिड बनाना, यस, लैब की प्रिपरेशन की जब बात करते हैं तो सल्फ्यूरिक एसिड बहुत स्मॉल क्वांटिटी में बनाते हैं, और उसके लिए क्या करना होता है, जो हमको रॉ मटेरियल चाहिए वो है सल्फर ट्राइऑक्साइड। क्या चाहिए? सल्फर ट्राइऑक्साइड, डाइऑक्साइड नहीं, ट्राइऑक्साइड। क्योंकि अगर सल्फर डाइऑक्साइड में, यस ध्यान से सुन लीजिए, अगर सल्फर डाइऑक्साइड में पानी मिला देंगे तो सल्फ्यूरिक एसिड नहीं बनेगा, सल्फ्यूरस एसिड बनेगा। क्या बनेगा? सल्फ्यूरस एसिड, H2SO3। और हमें क्या बनाना है? हमें तो बनाना है सल्फ्यूरिक एसिड। क्या करेंगे? देखिए, ऑक्सीडेशन करेंगे of aqueous solution of sulphur dioxide with oxygen. मतलब आपको लेना है सल्फर डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, ये हो गया, और वाटर, वाटर है इसीलिए इसका नाम रखा गया है एक्वस सोल्यूशन। याद रखिएगा सल्फर डाइऑक्साइड एक सॉल्युबल गैस है, वाटर सॉल्युबल गैस है। साथ में आपने क्या ले लिया? ऑक्सीजन ले लिया, बन गया सल्फ्यूरिक एसिड। सबसे आसान मेथड।
ये एक रिवर्सिबल भी है रिएक्शन। रिवर्सिबल इसलिए है क्योंकि अगर आप सल्फर डाइऑक्साइड को, यस सॉरी सल्फ्यूरिक एसिड को आप हीट करते हैं तो वो वापस क्या करेगा, सल्फर डाइऑक्साइड वाटर और ऑक्सीजन में ब्रेकडाउन भी हो सकता है। क्या कोई और तरीका भी है? हाँ, इसमें आप क्लोरीन भी यूज कर सकते हैं इन प्लेस ऑफ ऑक्सीजन। जहां ये नॉन मेटल ऑक्सीजन यूज किया है वहां आप क्लोरीन यूज कर सकते हैं, और या तो आप बेरियम सल्फेट, बेरियम भी यूज कर सकते हैं। जी हाँ, ब्रोमाइन भी यूज कर, मैंने बेरियम बोला, ब्रोमाइन भी यूज कर सकते हैं। ये क्लोरीन और ब्रेमा, ब्रोमाइन ये यस हेलोजेंस हैं, आपको याद होगा, और ये अपना कलर क्या करते हैं, फेड अवे कर जाते हैं, लूज कर जाते हैं, resulting in colourless solution of sulphuric acid. अब आप सर ये पूछना है, यस, अब आपसे ये पूछना है, सल्फ्यूरिक एसिड जो आपकी लैब में है, यस, जो आपकी लैब में है, जब आप यूज करने गए हैं, पक्का बताइएगा मुझे, जब आप यूज करने गए हैं तो बहुत हैंडल विथ केयर कहा जाता है, क्योंकि ये एक ऐसा एसिड है जो नॉन वोलेटाइल नेचर का है, अपने आप रूम टेम्परेचर में फ्यूम होके नहीं उड़ता है। बट फिर भी क्वेश्चन सुनिए ध्यान से, बट फिर भी इस सल्फ्यूरिक एसिड की बॉटल को स्टॉपर करना पड़ता है। ये तो खुद वेपराइज नहीं हो रहा है, जबकि और वोलेटाइल एसिड्स, नाइट्रिक एसिड हो गया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो गया, ये सब अपने आप में रूम टेम्परेचर में क्या हो जाते हैं, वेपराइज हो जाते हैं। सल्फ्यूरिक एसिड ऐसा नहीं करता है। फिर भी क्वेश्चन फिर से सुन लीजिएगा, फिर भी इसको हम स्टॉपर्ड बॉटल में क्यों रखते हैं? हाँ, मेरे साथ लाइव बैठे हो तो लाइव क्लास का एंजॉय करो, मुझे कमेंट में बताओ why sulphuric acid bottle has to be stoppered although it is a non volatile acid. भाई हाँ, याद रखिएगा, जब आपका मेरा टू वे कम्युनिकेशन होगा, मेरी तरफ से क्वेश्चन और आपकी तरफ से जवाब होगा, तो याद रखिएगा लर्निंग और इंप्रोवाइज्ड होगी, और आप चाहें तो यस इसको और अच्छा बेहतरीन बना सकते हैं, क्योंकि ऐसे लाइव क्लासेस आपको कोई नहीं दे रहा है। याद रखिएगा, nobody is giving you live lessons, और मैं एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, लगातार लाइव सेशंस आपके लिए ले रहा हूं। Every day, every day live sessions होता है। यूजुअली आठ बजे होता है, अगर आठ बजे किसी वजह से नेटवर्क इश्यूज होते हैं तो हम दस बजे करते हैं। ये दो टाइमिंग है। यस, तो चलिए मुझे कमेंट में आपके आंसर्स का वेट होगा। तो एक तरीका हो गया लैब प्रिपरेशन, सल्फर डाइऑक्साइड का एक्वस सोल्यूशन है, उसको बस ऑक्सीडाइज कर दो। पहला रिएक्शन सबसे बेहतरीन रिएक्शन है। याद रखिए, जो मैं रिएक्शंस आपको करा रहा हूं, इसके अलावा इस चैप्टर से कोई और रिएक्शन मत करिएगा। हां, मैं पूरे कॉन्फिडेंस और दावे के साथ कह रहा हूं, क्योंकि मैं जितने रिएक्शंस आपको करा रहा हूं that is more than enough. हां, इसीलिए मैंने कहा ना कि ये notes और ये lesson video is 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 more than enough for your preparations for sulphuric acid. तो चलिए, मैंने इसको बॉक्स लगाया, मतलब यही रिएक्शन याद करना, ये दोनों रिएक्शंस आप छोड़ सकते हैं।
चलिए एक और रिएक्शन देखते हैं। यहां पर सल्फ्यूरिक एसिड हम प्रिपेयर करेंगे नाइट्रिक एसिड की मदद से। ये लैब प्रिपरेशंस में आ सकता है। सल्फर इज ऑक्सीडाइज्ड, सुन लीजिए ध्यान से, sulphur is oxidised to sulphuric acid by nitric acid. तो ये एक तरह से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीका है। क्या तरीका है कि आपने एक वोलाटाइल एसिड की मदद से एक नॉन वोलाटाइल एसिड प्रोड्यूस कर लिया। ये रिवर्सिबल भी हो सकता है। आप नॉन वोलाटाइल मतलब सल्फ्यूरिक एसिड से सल्फ्यूरिक एसिड से नाइट्रिक एसिड बना सकते हैं। नाइट्रिक एसिड के प्रिपरेशन में आपने मेरे साथ ऐसा पढ़ा था। क्या कहा? नाइट्रिक एसिड याद नहीं है? बस एक आसान तरीका करो, क्योंकि आपने मुझे गूगल सर नाम दिया है, आपने कहा था गूगल फॉर आईसीएसई, तो प्लीज गूगल करके जरूर देखो आईसीएसई के किसी भी कंटेंट के लिए। हाँ, एक और एकमात्र आपके पास सोल्यूशन है, वो है sir Tarun Rupani. आपको सारे, एक सब्जेक्ट नहीं, दो सब्जेक्ट नहीं, आपके सारे सब्जेक्ट्स को हम इसी चैनल पे कवर करते हैं। कोई भी भारत का ऐसा चैनल नहीं है, इंडिया का कोई भी चैनल नहीं है जो आपके सारे मेजर सब्जेक्ट्स और एडिशनल सब्जेक्ट्स कवर करता है। हम करते हैं जी, और वो भी मैं आपका गूगल सर। तो इसीलिए गूगल कर लिया करो, बस चैप्टर का नाम लिखा करो और आगे लिख दिया करो बाय sir Tarun Rupani. किसी भी, किसी भी सब्जेक्ट पे आप ऐसा कर सकते हैं। चलिए, तो ये थोड़ा सा प्रचार कर दिया। चलिए थोड़ा सा ये रिएक्शन देखेंगे फिर से। ये रिएक्शन मैं बॉक्स में लगा रहा हूं, मैं जितने रिएक्शन बॉक्स में करूंगा उतने ही रिएक्शन आप प्रिपरेशन करिएगा, उसके अलावा प्लीज कुछ मत करिएगा, क्योंकि आप बहुत रिएक्शंस करके क्या करते हैं, सब मिक्स कर डालते हैं। बहुत रिएक्शंस मत याद करिए, ठीक है। I am giving you the important reactions only. तो सल्फर, यस, वैसे सल्फर एक नॉन मेटल है, एक येलो रंग का कंपाउंड है। यस, ये सल्फर को आपने क्या किया, नाइट्रिक एसिड से रिएक्ट कराया, कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड से। सल्फर क्या हो गया, ऑक्सीडाइज होके सल्फ्यूरिक एसिड बन गया, साथ में निकली एक reddish brown gas, nitrogen dioxide और वाटर वेपर। ठीक है, तो ये था हमारा रिएक्शन। आइए, ये लैब रिएक्शन बहुत काम आने वाला था। क्या हमको सल्फर, सल्फ्यूरिक एसिड क्या थोड़ी ही मात्रा में चाहिए? नहीं, हमको अगर बहुत बड़ी मात्रा में चाहिए तो हम क्या करेंगे? तो ये लैब रिएक्शन से काम नहीं चलने वाला है। बड़ी मात्रा में, लार्ज क्वांटिटी में सल्फ्यूरिक एसिड बनाने के लिए एक बड़ा प्रोसेस करेंगे, नाम होगा मैन्युफैक्चरिंग, हाँ, या कह सकते हैं industrial process of sulphuric acid. और ये है वो, ये है कॉन्टैक्ट प्रोसेस। जी, थोड़ा सा डायग्राम को भी आपको देखना पड़ेगा।
जितना मैं कह रहा हूं रिएक्शंस और जितने मैं स्टेप्स दिखा रहा हूं वो स्टेप आप कर लोगे तो उसके बाद कुछ नहीं करना पड़ेगा। आइए पहले सबसे सिंपल में समझाता हूं कॉन्टैक्ट प्रोसेस में क्या होता है, स्टेज वन में क्या होता है। देखिए स्टेप वन में यहां पर पायराइट बर्नर है, मतलब एक पायराइट सॉल्ट मिलेगी जिसमें जैसे आयरन पायराइट हो गया फॉर एग्जांपल, और मतलब सल्फर डाइऑक्साइड बनाने के लिए इसकी जरूरत पड़ती है। तो यहां से मैंने लिया सल्फर और यहां से लिया एयर, दोनों को कंबाइन किया और प्रोड्यूस किया सल्फर डाइऑक्साइड। ये सल्फर डाइऑक्साइड को फर्दर ऑक्सीडाइज किया स्टीम के प्रेजेंस में, और यहां पर क्योंकि बहुत सारी हीट रिलीज होती है, ये जो सल्फर डाइऑक्साइड है वो क्लीन होनी चाहिए, डस्ट फ्री होनी चाहिए, इसीलिए इसको पास कर दिया एक डस्ट चैम्बर में। यहां पर क्या है, इलेक्ट्रिक प्रेसिपिटेटर है। क्या कहा? हाँ जी जी जी, इसमें इलेक्ट्रिक प्रेसिपिटेटर है, हाई वोल्टेज हाई पोटेंशियल की इलेक्ट्रिसिटी है यहां पर, जो जितने भी डस्ट पार्टिकल है वो सेटल डाउन हो जाएंगे, नीचे चले जाएंगे, और गैस जो हो जाएगी वो प्योर गैस होगी और आगे पास हो जाएगी। क्योंकि ये गैस हाई टेम्परेचर पे होगी, इसको एक कूलिंग टावर से पास करेंगे, एक कूलर से पास करेंगे, और इसको फर्दर क्या करेंगे, वाटर से, यस वाटर से क्या करेंगे, वेट कर देंगे, वाटर से स्क्रब कर देंगे। इनकेस अगर कोई डस्ट पार्टिकल बच गया है तो वो फर्दर क्या हो जाएगा, यहां पे कलेक्ट हो जाएगा। अब इसके बाद क्या करना है, ये जो गैस गई वो एक वेट सल्फर डाइऑक्साइड गैस चली गई। अब हमको इस वेट सल्फर डाइऑक्साइड गैस को यहां से जो गई है उसको ड्राई करने के लिए कॉन्सेंट्रेटेड Sulphuric Acid मिलाएंगे। यहां पर ये ड्राइंग एजेंट का काम करेगा। ड्राइंग एजेंट में क्या करेगा, सल्फर डाइऑक्साइड को ड्राई कर देगा। ड्राइंग टावर में पहुंचने के बाद इसको ले जाएंगे एक आर्सेनिक प्यूरिफायर। ये क्या करता है, arsenic as an impurity, arsenic impurity को रिमूव करता है। सल्फ्रिक में अगर आर्सेनिक इंप्योरिटी आ गई तो कैटलिस्ट की एफिशिएंसी को खत्म हो जाएगा। Impure gas, impure sulphur dioxide अगर यहां पहुंची तो आगे क्या होगा, यस आगे हमारा जो कैटलिस्ट है वो बर्बाद हो जाएगा। इसके बाद इसको भेजेंगे टेस्टिंग बॉक्स में ताकि ये चेक कर सके कि ये इम्प्योर है कि प्योर है। जी इम्प्योर है कि प्योर है। टेस्टिंग बॉक्स में जब ये क्लीन हो जाएगा, यस ये कंफर्म हो जाएगा कि गैस प्योर है। अब यहां पहुंचेगा कॉन्टैक्ट टावर में। यही चैम्बर, यस इसी चैम्बर कॉन्टैक्ट टावर में क्या है, वेनेडियम पेंटाऑक्साइड V2O5। हाँ प्लेटिनम भी यूज कर सकते हैं, प्लेटिनम थोड़ा महंगा कैटलिस्ट होता है और जल्दी क्या होता है, खराब हो जाता है, और वेनेडियम पेंटॉक्साइड सस्ता कैटलिस्ट है, इसीलिए वेनेडियम पेंटॉक्साइड का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर। और यहाँ पे वेनेडियम पेंटाऑक्साइड प्लस ऑक्सीडेशन की मदद से सल्फर डाइऑक्साइड सल्फर ट्राइऑक्साइड बनके इस चैम्बर में पहुंचेगी। सल्फर ट्राइऑक्साइड को इस एब्जॉर्प्शन टावर में पास करेंगे और यहां पर क्या होगी, ऑलरेडी Sulphuric Acid होगी इसके अंदर जो उसमें ऐड हो जाएगी, वो बना देगी ओलियम। हाँ, ओलियम जिसको हम कहते हैं पायरोसल्फ्यूरिक एसिड। क्या क्या क्या? पायरोसल्फ्यूरिक एसिड, Sulphuric Acid का एक तरह का फॉर्म जिसको हम डाइल्यूट बहुत इजीली, कॉन्सेंट्रेट, हाईली कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म है, और इसमें वाटर ऐड करके आप इसको वापस Sulphuric Acid बना सकते हैं, any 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 concentration level तक बना सकते हैं। तो फाइनली आपको Sulphuric Acid मिल गया, वो भी लार्ज क्वांटिटी में। आइए अब सारे डायग्राम को एक एक करके जो हमने देखा, अब इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। रिएक्शन जितना कहूंगा उतना ही करना है। पहला काम क्या है, सल्फर डाइऑक्साइड चाहिए। सल्फर डाइऑक्साइड दो तरीके से ले सकते हैं। यस, आयरन सल्फाइड को ले लीजिए और ऑक्सीजन में हीट कर दीजिए तो आपको सल्फर डाइऑक्साइड मिल जाएगी। या तो एक ये कर लीजिए, और ज्यादा आसान मुझे लगता है ये सल्फर को सिंपली क्या करिए, ऑक्सीडाइज कर दीजिए, हीट कर दीजिए, सल्फर डाइऑक्साइड बन जाएगा। Sulphur is heated to produce sulphur dioxide. अब ये गैस सल्फर डाइऑक्साइड इंप्योर है, इसको प्योर बनाने के लिए, क्योंकि इंप्योर जैसा ही यूज करोगे तो आगे जाके कैटलिस्ट की एफिशिएंसी को खत्म कर देगा, जो हमारा वेनेडियम पेंटॉक्साइड है वो पॉइजन्ड हो जाएगा। हाँ, तो कैटलिस्ट की एफिशिएंसी, कैटलिस्ट कैटलिस्ट का फंक्शन बताओ। हाँ मेरे सुपरस्टार्स बताइए, what is the function of catalyst. हाँ, मैं लाइव कमेंट आपका देखना चाहता हूं। हाँ मेरे साथ, यस लाइव बताओ, what is the function of catalyst. तो इसका जो कैटलिस्ट है वेनेडियम पेंटॉक्साइड और प्लेटिनम, दोनों में से कोई एक ले सकते हैं। तो वेनेडियम पेंटॉक्साइड और प्लेटिनम दोनों ही यूज कर सकते हैं, बट मैंने कहा प्लेटिनम एक महंगा कैटलिस्ट है और जल्दी क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है, पॉइजन्ड हो जाता है विद this impurity. तो इसको प्योर करने के लिए क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक प्रेसिपिटेटर से पास करते हैं। यहां पे क्या होता है, यहां पे वायर्स होती हैं, करंट होता है उसमें वेरी वेरी हाई पोटेंशियल में। ये क्या करता है कि सल्फर डाइऑक्साइड में मौजूद जो डस्ट पार्टिकल है, गंदगी है, उसको सेटल डाउन करा देता है। फिर क्या करते हैं, इसको पास करते हैं वाटर स्क्रबर से, ताकि उसके अलावा अगर कोई डस्ट पार्टिकल अभी भी बच गया हो तो वो पानी में, बस पानी में डस्ट पार्टिकल डिसॉल्व होकर नीचे चला जाएगा। अब क्योंकि sulphur dioxide gas dry wet हो गई है, सॉल्युबल गैस है पानी में, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड पानी में कुछ हद तक सॉल्युबल भी है, तो उसको क्या करना है, ड्राई करने के लिए concentrated sulphuric acid. Concentrated sulphuric acid ही क्यों सर? क्योंकि कॉन्सेंट्रेटेड Sulphuric Acid एक अच्छा, एक सुपर्ब ड्राइंग एजेंट है। और उसके बाद क्या होगा, पानी निकल गया, अगर कहीं आर्सेनिक नाम की, यस, अगर आर्सेनिक ऑक्साइड नाम की गैस अगर कहीं ये कंबाइन हो गई होगी तो, तो फिर क्या हो जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड काम नहीं करेगा। इसके लिए आर्सेनिक प्यूरिफायर नाम के एक चैम्बर में डालेंगे। अब स्टेप टू खत्म। आ रहा है स्टेप थ्री। स्टेप थ्री में क्या हो रहा है, सल्फर डाइऑक्साइड को अब ऑक्सीडाइज करना है ताकि वो क्या हो जाए, सल्फर ट्राइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाए। याद रखिएगा मैंने पहले ही बताया था मेरा रॉ मटेरियल क्या है, सल्फर ट्राइऑक्साइड है। तो सल्फर ट्राइऑक्साइड बनाने के लिए इस सल्फर डाइऑक्साइड को वेनेडियम पेंटॉक्साइड से यस पास करेंगे। वेनेडियम पेंटॉक्साइड एक आयरन चैम्बर में, एक आयरन टावर में होगा जिसको हम कहेंगे कन्वर्टर। क्या? कन्वर्टर। यहां पे एक पहले से ही मौजूद सल्फर डाइऑक्साइड, ये रिएक्शन देख लीजिए, सल्फर डाइऑक्साइड इज हीटेड कितने पे, sulphur dioxide is heated to 450 degree centigrade. याद रखिएगा टेम्परेचर इसके बियॉन्ड मत करिएगा क्योंकि ये एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, हीट रिलीज कर रहा है। देख लीजिए ये जो डेल्टा का सिंबल है ये बता रहा है कि ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ज्यादा हीट नहीं देनी है। और कैटलिस्ट के रूप में मैंने बताया V2O5 आप यूज करिएगा, वेनेडियम पेंटॉक्साइड करिएगा, क्योंकि ये हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है और जो इंटेंस हीट रिलीज हो रही है वो आगे रिएक्शन को क्या करेगी, फर्दर हीटिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी, इस, इसके बाद और हीटिंग की जरूरत नहीं है। समझ गया ना? तो ये हो गया रिएक्शन। अगला चौथा स्टेप क्या है, सल्फर ट्राइऑक्साइड को सल्फ्रिक एसिड बनाना है। इसके लिए क्या करेंगे, पहले इसको थोड़ा कूल करेंगे, हीट एक्सचेंजर नाम के टावर से इसको कूल कर देंगे और इसमें सल्फर ट्राइऑक्साइड में ही सल्फ्यूरिक एसिड ऐड कर देंगे ताकि ये क्या बन जाए, ओलियम। ओलियम मतलब पायरोसल्फ्रिक एसिड, जो कि खुद में, यस, खुद में 98% कॉन्सेंट्रेटेड है। अब इसको डाइल्यूट कर दो, एक डाइल्यूजन टैंक में डाल दो, जितना चाहे उतना पानी ऐड करके इसको सल्फ्रिक एसिड बनाते जाओ अपनी मर्जी के हिसाब से। तो हो गया ना सल्फ्रिक एसिड लार्ज क्वांटिटी में प्रिपेयर्ड। तो क्या था इस पूरे प्रोसेस का नाम, what is this industrial process या large scale manufacture of sulphuric acid called, क्या कहते हैं इस प्रोसेस को, कॉन्टैक्ट प्रोसेस। ठीक है, क्या थी कंडीशंस इसके लिए? तो कंडीशन ये थी कि ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक है, सो टेम्परेचर बहुत हाई नहीं होना चाहिए। टेम्परेचर 410 से 450, मैक्सिमम 450, इसके ऊपर हीट मत करना। और प्रेशर कितना चाहिए, हाई प्रेशर कितना होना चाहिए, प्रेशर 1 से 2 एटमॉस्फेयर तक प्रेशर चाहिए। और क्या होना चाहिए, ऑक्सीजन का एक्सेस, क्योंकि हमको डाइऑक्साइड को ट्राइऑक्साइड बनाना है, सल्फर डाइऑक्साइड को ट्राइऑक्साइड, तो ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी। और कैटलिस्ट के रूप में मैंने बताया प्लेटिनम तो अच्छा होता है पर प्लेटिनम महंगा है और प्लेटिनम पॉइजन्ड हो जाता है, इसीलिए ज्यादा बेटर होगा वेनेडियम पेंटॉक्साइड। अब ये सारे रिएक्शन जो इस कॉन्टैक्ट प्रोसेस में है, सारा एक जगह, yes, all reactions at one place, यही चार रिएक्शन बस कर लो, ये चार रिएक्शन कर लो, कॉन्टैक्ट प्रोसेस खत्म। मैंने इसमें लिख दिया है कि क्या चेंजेस टेक प्लेस कर रहे हैं, ठीक है, ये सारा मैंने डिटेल में आपके साथ फिनिश। चलिए आगे बढ़ जाइए और आगे बढ़ते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड।
तो हर एसिड, क्योंकि एसिड है तो एसिड की सारी प्रॉपर्टीज शो करेगा ही करेगा। कलर नहीं होता है, ओडर नहीं होता है, मतलब कोई स्मेल नहीं होती है। पर मैंने कहा हर एसिड कैसा होता है? खट्टा जी, सोर टेस्ट होता है। और ये हाइग्रोस्कोपिक नेचर का एसिड है। और मैंने थोड़ी देर पहले ही पूछा था कि यह लैब में sulphuric acid non volatile acid है, फिर भी इसकी बॉटल को स्टॉपर क्यों कर लगाते हैं, ये तो उड़ने वाला है नहीं। अरे भाई ये एक हाइग्रोस्कोपिक लिक्विड है, ये मॉइस्चर एयर से ही एब्जॉर्ब कर सकता है। हाँ, इसके अंदर पानी के लिए गजब की एफिनिटी है, पानी इसका सच्चा मित्र है। <laughs> सही सुना, सल्फ्यूरिक एसिड का सच्चा दोस्त है पानी, और ये पानी को क्या करता है, किसी भी रूप में एब्जॉर्ब कर सकता है। H2O होना चाहिए बस, हाइड्रोजन के 2 मॉलिक्यूल और ऑक्सीजन का 1 मॉलिक्यूल जहां भी मौजूद होगा वहां से ये क्या करेगा, पानी चुरा लेगा, वो चाहे किसी कंपाउंड में क्यों ना हो। हाँ सच में किसी कंपाउंड में क्यों ना हो, तो बहुत गजब की प्रॉपर्टी है, इसीलिए इसको क्या करते हैं, हमेशा स्टॉपर्ड करते हैं, वरना क्या हो जाएगा, पानी इतना एब्जॉर्ब कर लेगा कि खुद ही क्या हो जाएगा, लिक्विड वो जार में भर जाएगा। आपके जो आपकी बॉटल है सल्फ्यूरिक एसिड, वो इतनी डाइल्यूट हो जाएगी कि सारा एसिड बाहर ही गिर जाएगा। हाँ, क्योंकि मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है। प्योर सल्फ्यूरिक एसिड एक अच्छा कंडक्टर नहीं है। क्यों? Why pure sulphuric acid? भाई एसिड तो अच्छे कंडक्टर होते हैं, तो सल्फ्यूरिक एसिड जब प्योर होता है तो उसमें आयंस नहीं होते हैं। यस, आयंस नहीं होते हैं और आयन ही चाहिए होते हैं कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के लिए, इसीलिए डाइल्यूट एसिड एक अच्छा कंडक्टर है। एक टेम्परेचर याद करना है 338 डिग्री। क्या? 338 डिग्री, ये वो टेम्परेचर है जब ये कांस्टेंट बॉइलिंग मिक्सचर बन जाता है। इस टेम्परेचर पर 338 डिग्री पर ये 98.5% तक कॉन्सेंट्रेट हो सकता है। सर ये कांस्टेंट बॉइलिंग मिक्सचर क्या होता है पहले ये बताइए। अरे भाई एक ऐसा टेम्परेचर जब सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों ही साथ में क्या हो, इवेपोरेट हो जाए, नतीजा क्या होगा, कॉन्सेंट्रेशन उस लिक्विड का, उस सॉल्यूशन का चेंज नहीं होगा। नहीं समझे? एक एग्जांपल समझाते हैं कि आपने लिया सल्फ्यूरिक एसिड डाइल्यूट रूप में, ठीक है। अब आप चाहते हैं कि सर ये सल्फ्यूरिक एसिड जो डाइल्यूट है सर इसको कॉन्सेंट्रेट करना चाहते हैं, ठीक है, समझा क्या करना है, हीट कर दो, क्योंकि पानी क्या हो जाएगा, भाप बनके उड़ने लगेगा। पर मैंने कहा ऐसा कब तक होता रहेगा कि पानी उड़ता रहेगा भाप बनके? एक ऐसा टेम्परेचर आएगा जब सल्फ्यूरिक एसिड भी भाप बनके उड़ने लगेगा और वो टेम्परेचर होगा 338 डिग्री। जी, इस टेम्परेचर को कहते हैं constant boiling mixture. Do you know? Yes, अगर मेरे सच्चे सुपरस्टार हो तो बताओ what is the constant, yes, constant boiling mixture temperature of nitric acid. Nitric acid का ये टेम्परेचर बताओ। मुझे वेट रहेगा आपके प्यार भरे कमेंट्स का। अभी दोगे कमेंट तो बहुत अच्छा लगेगा, तुरंत लाइव में दे दो। और प्लीज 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 साथ में कॉन्सेंट्रेट करो, बुक और नोटबुक साथ में रखो, आपको उसके अलावा दोबारा देखने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। ये मैं वचन दे रहा हूं आपको। आप इसको फॉलो कर लोगे, आपको इसके अलावा कहीं कुछ भी यस, मैं सच कह रहा हूं, कहीं कुछ भी खोजने पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारे रिएक्शंस, सारे चीजें यहीं मैं ला दे रहा हूं। चलिए, इसी विश्वास के साथ कि आपको ये notes भी यस मिल जाएंगे। आप अगर हमारे यस टेलीग्राम लिंक पे, याद रखिएगा हम कोई भी चीज पेड नहीं कर रहे हैं आपको, पर मैं ये भी वचन दे रहा हूं कि ये हमेशा ऐसा नहीं कर पाऊंगा। प्लीज, मेरे भी कुछ लिमिटेशंस हैं, पर मैं हमेशा के लिए फ्री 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 नहीं कर पाऊंगा। अभी सब कुछ जो कर रहा हूं वो सिर्फ आपके प्यार, आपके विश्वास के लिए कर रहा हूं, ठीक है। ये लगातार दो ढाई साल से हम आपके लिए lesson videos, contents absolutely free डाल रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड एक कोरोसिव नेचर का एसिड है। हाँ, कोरोसिव नेचर का एसिड है। अगर आपकी स्किन पे पड़ जाए, आपको किसी स्टूडेंट का यस अगर हाथ में लैब से आने के बाद फिंगर्स में देखा कि उसमें ब्लैक रंग का मार्क लगा हुआ है, तो समझ जाना कि उसके ने sulphuric acid, concentrated sulphuric acid को इस्तेमाल किया है, उनकी फिंगर में लग गया है। याद रखिएगा डेंजरस है, please be very careful. Corrosive nature का है, फिंगर की सरफेस को क्या करता है, बर्न कर देता है। कौन सा कलर प्रोड्यूस करता है स्किन पे? Black. What is the colour when nitric acid, यही क्वेश्चन है दोबारा, what is the colour when concentrated nitric acid reacts with the skin? आपको कलर ऑफ द स्किन बताना है। हाँ, मैंने नाइट्रिक एसिड को भी बहुत डिटेल में बताया था। अगर आप मेरे साथ पढ़ रहे थे नाइट्रिक एसिड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, बस चैप्टर का नाम लिखो और आगे जोड़ दो बाय sir Tarun Rupani. गूगल कर डालो, यूट्यूब कर डालो, सर्च कर डालो, आपको मिल जाने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं और chemical properties of dilute nitric acid की बात करते हैं। क्योंकि डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड है तो उसका मतलब है कि इसमें इसमें पानी की मात्रा ज्यादा होगी। याद रखिएगा जो pure pure nitric acid, sorry sulphuric acid है, मैंने नाइट्रिक बोला, प्योर सल्फ्यूरिक एसिड है, उसमें यस एसिडिक प्रॉपर्टी नहीं होती है क्योंकि वो आयनाइज नहीं करता है। It does not gives ions. और जब तक जब तक एसिड में H3O+ plus ions नहीं होंगे, क्या नहीं होंगे, hydronium ions as the only positive ions जब तक नहीं होंगे, वो एसिड एसिड नहीं रहेगा। एज लॉन्ग एज उसमें H3O plus ions as the only positive ion होगा, पानी मिलाने पर वो एसिडिक प्रॉपर्टी शो करेगा। समझ गए? और ये ये जो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड है वो एक डाई बेसिक एसिड है। सर ये डाई बेसिक एसिड का क्या मतलब होता है sir? An acid which produce two, yes, which takes two steps to break and it takes two salts. दो सॉल्ट बनाता है ये एसिड, एक बनाता है नॉर्मल सॉल्ट और एक प्रोड्यूस करता है एसिड सॉल्ट, इसीलिए ये डाई बेसिक एसिड है। और डेफिनेशन क्या है डाई बेसिक की? तो डाई मतलब टू, तो an acid which produce two hydronium ions on ionization, कितने H three O plus के कितने आयंस पैदा करेगा? दो, इसीलिए वो दो सॉल्ट्स प्रोड्यूस करता है। अब हम डाइल्यूट करना चाहते हैं कोई भी एसिड को तो, तो भैया खतरा मत लेना कि एसिड में पानी मिला देना, यह गलती तो आप कभी मत करिएगा। Never add water to an acid. क्या आपके घर में भी वॉशरूम को क्लीन करने के लिए, यस वॉशरूम को क्लीन करने के लिए एसिड मंगवाया जाता है? तो please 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 ये डाइल्यूट करने वाला स्टेप यहां देखो, क्या करना है, पानी को ऐड नहीं करना है एसिड में। क्यों? अगर आपने वाटर ऐड कर दिया एसिड में तो बहुत सारी हीट इवॉल्व होगी और स्पर्टिंग ऑफ एसिड होगा। क्या छलक जाएगा एसिड, क्योंकि इतना हीट इवॉल्व होगी, इतनी स्टीम निकलेगी, वो एसिड को छलका देगी, ऊपर उछला देगी और उससे आपको इंजरी और बर्न होने के पूरे चांसेस हैं। तो इसका उल्टा क्या करेंगे? इसका उल्टा करेंगे। उल्टा ये करेंगे कि आपको एक जार ऑफ वाटर लेना है। क्या लेना है इसके अंदर? पानी लेना है। ये है वाटर, और इसमें क्या करना है, वाटर में साइड्स से, ये देखिए साइड से, यहां से एसिड बहाना है, यहां से एसिड्स को गिराना है धीरे धीरे। अब एसिड जब धीरे धीरे नीचे आएगा और धीरे धीरे फैलने लगेगा, स्टीयर कर दीजिएगा, तो जो हीट इवॉल्व हो रही है एसिड के जाने से वो क्या हो जाएगी, पानी में एब्जॉर्ब हो जाएगी। नतीजा, यस, नतीजा कोई डरने की बात नहीं है, एसिड डाइल्यूट हो जाएगा। So water is acid added to acid to make it dilute and then it is stirred. ठीक है, डायरेक्टली भी नहीं ऐड करना है, ये भी याद रखिए, ऐसे गड़गड़ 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 नहीं गिरा देना है, ठीक है, उसके जार के साइड से गिराना है, ऐसे मैंने दिखाया, ये ग्लास के साइड से गिराना है। आइए properties of dilute sulphuric acid जाने। तो डाइल्यूट Sulphuric Acid की प्रॉपर्टी, जरा मैं आपको एसिड की प्रॉपर्टी दिखाने से पहले एक बेसिक रिएक्शन दिखा दूं। देखिए हर एसिड, चाहे वो डाइल्यूट Sulphuric Acid हो, एचसीएल हो, प्लीज इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। क्या मैं कहना चाहता हूं, किसी भी एसिड की, ये इस चैप्टर की बात नहीं कर रहे हैं, ऑल एसिड्स की बात कर रहे हैं। हर एसिड में कुछ ये कॉमन प्रॉपर्टीज हैं जो इसमें होती हैं। अब ध्यान से देखिएगा, पहली प्रॉपर्टी है, पहली प्रॉपर्टी है all acids, all acids react with metals. Acid metal के साथ रिएक्ट करते हैं, वो मेटल्स जो हाइड्रोजन के ऊपर हैं, those who are above the hydrogen, हाँ उन्हें हम एक्टिव मेटल्स कह सकते हैं, and produce salt plus hydrogen. ये है पहला रिएक्शन। क्या Sulphuric Acid भी ऐसा करता है? मेरा जवाब है यस, Sulphuric Acid भी यही स्टेप करता है। All metals, sorry, all metals above hydrogen, याद रखिएगा हाइड्रोजन के बिलो वाले मेटल्स का कोई एक दो एग्जांपल दो।
कॉपर, सिल्वर, गोल्ड, ये वो मेटल्स हैं जो एक्टिविटी सीरीज ऑफ मेटल्स में हाइड्रोजन के बिलो हैं। अगर इनके साथ सल्फ्यूरिक एसिड का रिएक्ट करोगे तो नहीं करेगा रिएक्शन, समझ गए, क्योंकि वो नोबल मेटल्स हैं। तो एक्टिव मेटल्स के साथ क्या होगा, वो हर बार हाइड्रोजन प्रोड्यूस करेगा, ये एसिड की पहचान है। तो सल्फ्यूरिक एसिड नहीं, अगर HCl acid का चैप्टर आएगा, नाइट्रिक एसिड का चैप्टर आएगा, तब भी यही प्रॉपर्टी होगी, ये प्रॉपर्टी चेंज नहीं हो रही है। दूसरा, all acid, all acid reacts with carbonates. Carbonates मतलब जिसमें CO3 होता है, मेटल कार्बोनेट्स हो या बाय कार्बोनेट्स हो, कार्बोनेट्स एंड बाय कार्बोनेट्स के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या प्रोड्यूस करेगा, आइए देखें। तो प्रोड्यूस करेगा अगेन मेटल का सॉल्ट बना देगा और कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करेगा और वाटर निकालेगा। तो मेन पहचान क्या है इसकी, कार्बन डाइऑक्साइड, जो कि एक ब्रिस्क एफरवेसेंस के साथ प्रोड्यूस होने वाली गैस है। आप तो जानते हैं non supporter of combustion carbon dioxide. और क्या करेगा सल्फ्यूरिक एसिड, मैंने कहा ये रूल सल्फ्यूरिक एसिड के लिए बता रहा हूं, दिमाग में बैठा लो, this rule is applicable for all acids, और आपके सिलेबस में तो सारे एसिड्स, सारे मेन एसिड्स हैं इस बार। और देखिए अगर किसी एसिड को, स्पेशली हम डाइल्यूट एसिड की बात कर रहे हैं, याद रखिएगा, अगर किसी एसिड को रिएक्ट कराएं क्या किसी बेस के साथ, अल्कली के साथ, हाँ मुझे बताइए व्हाट इज अल्कली, हाँ आप मेरे यस अल्कली का मीनिंग बताइए, व्हाट इज अल्कली, और एक एग्जांपल भी दे सकते हो। चलिए अभी लिखिए कमेंट बॉक्स में, अभी please let's type the what is alkali and give an example. तब तक मैं आगे इसको कंप्लीट करता हूं। तो एसिड जब भी बेस से रिएक्ट करेगा, अल्कली से रिएक्ट करेगा, तो सॉल्ट एंड वाटर बनाएगा, नो अदर प्रोडक्ट। याद रखिएगा salt and water only, only का मतलब तीसरा कोई प्रोडक्ट नहीं निकलेगा, और इस रिएक्शन को कहते हैं हम लोग न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ये हर एसिड करेगा जो डाइल्यूट होगा। आइए और रिएक्शन देखें, all acids react with sulphide, sulphides, ठीक है, सल्फाइड्स के साथ रिएक्ट करेगा और क्या प्रोड्यूस करेगा, हाइड्रोजन सल्फाइड प्रोड्यूस करेगा। तो salt plus hydrogen sulphide gas, ये एक रॉटन एग वाली गैस है, ध्यान दीजिएगा, ये भी एक, एक टेस्टिंग है, ठीक है। अगर सल्फाइड के साथ रिएक्ट कराओगे एसिड्स को तो यही करेगा, और अगर सल्फेट्स के साथ रिएक्ट कराओगे, किसके साथ, सल्फेट देख लीजिए सल्फाइड है वो, तो एसिड्स अगर सल्फेट के साथ रिएक्ट करेंगे तो क्या प्रोड्यूस करेंगे? सॉल्ट प्रोड्यूस करेंगे, सल्फर डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करेंगे और वाटर प्रोड्यूस करेंगे। तो सल्फर डाइऑक्साइड पहचान है सल्फेट्स की, सल्फाइट की, टीई सल्फाइट की। देखा, तो ये कॉमन टेस्ट है, आपके दिमाग में ये फिट होना चाहिए। ये याद रखिएगा, ये रूल मैंने कहा सब पे अप्लाई होते हैं, ठीक है, सब पे मतलब सब पे। कहां चला गया भाई चैप्टर? हाँ, अरे आजा। हाँ, तो ये सारे रूल्स हैं, मैंने आपके सामने लिख दिया। एसिड्स रिएक्ट करते हैं विथ मेटल्स तो प्रोड्यूस करते हैं सल्फेट और हाइड्रोजन। एसिड बेसिस को न्यूट्रलाइज कर देते हैं, सॉल्ट एंड वाटर बनाते हैं। एसिड्स कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करते हैं कार्बोनेट्स और बाइकार्बोनेट के साथ। एसिड्स मेटल सल्फाइड के साथ प्रोड्यूस करते, रिएक्ट करते हैं और हाइड्रोजन सल्फाइड बनाते हैं। और लास्ट में मेटल सल्फाइड और बाइसल्फाइड के साथ रिएक्ट करते हैं और सल्फर डाइऑक्साइड बनाते हैं। ये सारे एसिड करते हैं, याद रखिएगा। It is a common, yes, क्योंकि ये एक टिपिकल एसिड है, बहुत कॉमन एसिड है। सल्फ्यूरिक एसिड डाइल्यूट जो है कॉमन है। पर हम बात करने वाले हैं अब अगला जो है वो कॉन्सेंट्रेटेड एसिड है। अभी तक डाइल्यूट बताया था, अब कॉन्सेंट्रेटेड एसिड है तो भैया कुछ तो अलग होगा। हाँ भाई सच में अलग है। क्या अलग है इसके अंदर? Concentrated acid non volatile nature का होता है। इसका मतलब रूम टेम्परेचर में ये वेपर बनके नहीं उड़ता है, ठीक है। और दूसरे वोलेटाइल एसिड्स को बनाने में भी काम आता है, जैसे nitric acid, hydrochloric acid, acetic acid इससे बनाते हैं। ये एक बहुत ही याद रखिएगा, ये प्रॉपर्टी अब आने वाली है। You can be asked give one reaction, ऐसा पूछा जा सकता है, give one reaction to show oxidising property of, या ऑक्सीडाइजिंग that की sulphuric acid is is an oxidising agent. तो ये पहली चीज है कि ऑक्सीडाइजिंग का मतलब क्या होता है। Any substance, yes, any substance which adds oxygen, simple. अगर कोई ऑक्सीजन ऐड करे या हाइड्रोजन रिमूव करे वो है ऑक्सीडाइज करना। और सल्फ्यूरिक एसिड क्या करता है? ऑक्सीजन ऐड करता है। क्यों, कहां से लाता है सल्फ्यूरिक एसिड ऑक्सीजन? तो सल्फ्यूरिक एसिड जब डिकम्पोज करता है, थर्मल डिकम्पोजिशन होता है, हीट से वो ब्रेकडाउन होता है, तो प्रोड्यूस करता है नेसेंट ऑक्सीजन। ये कौन सी ऑक्सीजन होती है सर? ये नई ऑक्सीजन कौन सी आ गई? अरे भाई सिंगल एटम ऑफ ऑक्सीजन। वैसे ऑक्सीजन एक डायटोमिक गैस है, जब भी पाई जाती है तो O2 के रूप में पाई जाती है, हाइड्रोजन पाई जाती है तो H2 के रूप में पाई जाती है। पर सल्फ्यूरिक एसिड जब यस डीकंपोज होता है, सल्फ्यूरिक एसिड डीकंपोज होता है, वाटर, सल्फर डाइऑक्साइड, ये रही आपकी नेसेंट ऑक्सीजन, ये रहा नेसेंट ऑक्सीजन प्रोड्यूस कर रहा है। देखा बॉक्स लगा हुआ है, ये नेसेंट ऑक्सीजन बड़ा कमाल का वस्तु है। क्या कमाल है इसके अंदर? ये अपने आप को ऑक्सीडाइज करने के लिए, अपने आप को O2 बनाने के लिए, चाहे वो नॉन मेटल हो या मेटल हो या इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स हो, इनके साथ रिएक्ट कर जाता है। अब मैं आपको एक रिएक्शन दे रहा हूं जिसमें ये रिएक्शन आपको याद करना है। आइए प्रूव करते हैं इस ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी के साथ, किसके साथ? Concentrated sulphuric acid with a non metal. क्या मैं कहना चाहता हूं? नॉन मेटल, अब वो कार्बन भी है और सल्फर भी हो सकता है, इट कैन बी एनी। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं। तो नॉन मेटल अगर कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ, कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट करेगा, ध्यान दीजिएगा, non metal with concentrated sulphuric acid, तो क्या होगा? तो देखिए कार्बन है तो कार्बन को ऑक्सीडाइज कर दिया, कार्बन डाइऑक्साइड बना दिया। तो हेंस प्रूव कि ये एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। कार्बन को कार्बन डाइऑक्साइड बना दिया, सल्फर होता तो सल्फर डाइऑक्साइड। और क्या प्रोड्यूस कर रहा है? Water and sulphur dioxide. Main है कि इसने किसको ऑक्सीडाइज किया? कार्बन को कार्बन डाइऑक्साइड कर दिया। अगर यही चीज मेटल के साथ करें तो इफ अ मेटल, हाँ, if a metal reacts with concentrated sulphuric acid तो क्या होगा? और वो भी कौन सा मेटल? वो भी कॉपर। कॉपर, देखिए copper normally dilute sulphuric acid के साथ तो रिएक्शन नहीं करता है, ठीक है। क्यों नहीं करता है? मैंने बताया copper is below the hydrogen in activity series, पर यहां पर कॉपर सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्ट कर रहा है, एक सॉल्ट प्रोड्यूस कर रहा है कॉपर सल्फेट, वाटर प्रोड्यूस कर रहा है, and most important thing sulphur dioxide. Sulphur dioxide एक, एक एसिडिक गैस, एक पंजेंट बर्निंग ऑफ सल्फर की स्मेल देने वाली गैस, एक ऐसी गैस जिसमें पटाखों के जलने की, हाँ जो दिवाली में भी अपने पटाखे जलाए थे ना, उसमें कुछ महक आ रही थी कि नहीं? पटाखे से धुआं निकल रहा था, वो क्या था? बर्निंग ऑफ सल्फर था जी। तो सल्फर डाइऑक्साइड गैस ये प्रोड्यूस करता है जब मेटल के साथ रिएक्शन करते हैं। ये reaction very very and very important है। चलिए, तो ये रिएक्शन किस काम आने वाला था? Oxidising property of concentrated sulphuric acid के काम आने वाला था। अगला जो है वो है sulphuric acid, concentrated sulphuric acid एक डीहाइड्रेटिंग एजेंट है। सर ये ड्राइंग तो हम जानते हैं, ये डीहाइड्रेटिंग क्या होता है? यही पूछ रहा हूं ना। ड्राइंग एजेंट क्या करता है? पानी एब्सॉर्ब करता है, ठीक है। तो ये डिहाइड्रेटिंग क्या करता है? ये पानी को, वाटर को, H और O को टू इज टू वन के रेशियो में किसी भी कंपाउंड से एब्जॉर्ब कर सकता है। ठीक सुना आपने, सिर्फ वाटर को वाटर के रूप में नहीं एब्जॉर्ब करता है, वाटर किसी के साथ कंपाउंड के रूप में भी है। किस रूप में है? कंपाउंड के रूप में भी है, और उसमें से टू इज टू वन के रेशियो में है, उसको भी ये एब्जॉर्ब कर लेता है। सोचिए इसको पानी से कितना प्यार है। Yes, sulphuric acid is great lover, great lover of वाटर। तो ग्रेट एफिनिटी फॉर वाटर होने की वजह से ये रिमूव करता है एलिमेंट्स ऑफ वाटर। क्या वर्ड है देखिए, पानी को नहीं बोला मैंने, एलिमेंट ऑफ वाटर। और पानी के तो दो एलिमेंट होते हैं, हाइड्रोजन टू वॉल्यूम में और ऑक्सीजन वन वॉल्यूम में, दोनों को क्या करता है ये रिमूव कर सकता है। ध्यान दीजिएगा, क्या रिमूव करता है, सिर्फ वाटर नहीं, पानी के एलिमेंट्स भी रिमूव करता है, वो भी टू टू वन के रेशियो में, वो चाहे किसी भी कंपाउंड में हो। यस, किसी भी कंपाउंड। अरे प्रूव करके दिखाऊं, आइए, ये रिएक्शन भी आपके सिलेबस में है। देखिए, सल्फ्यूरिक एसिड अगर कॉन्सेंट्रेटेड है तो वो पानी का क्रिस्टलाइजेशन हटा सकता है। ये पानी का क्रिस्टलाइजेशन क्या होता है? Water of crystallization is definite amount of water chemically combined. हाँ, yes, chemically combined in a salt. हाँ भाई, कॉपर सल्फेट का सबसे अच्छा एग्जांपल हो सकता है। कॉपर सल्फेट दिखाऊं, ब्लू विट्रल दिखाता हूं आपको, और आपको रिएक्शन याद भी करना है। ये रही ब्लू विट्रॉल, एक एक हाइड्रेटेड सॉल्ट। क्या एक हाइड्रेटेड सॉल्ट, ब्लू कलर नीचे ऊपर आ गया, ये ब्लू कलर नीचे होना चाहिए। फॉर्मूला क्या है, CuSO4.5H2O। ये डॉट क्या बताता है, यही डॉट इसको बताता है कि ये एक वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है। पानी है इसमें, लूजली कंबाइंड है, तो पानी कौन रिमूव करेगा? तो मैंने कहा टेंशन नॉट, यहां पर अगर कॉन्सेंट्रेटेड sulphuric acid लगा दिया जाए, इसको अगर कॉन्सेंट्रेटेड Sulphuric Acid से पास कर दिया जाए, तो ये powdery substance of white colour में चेंज हो जाएगा, from blue to white, blue copper sulphate crystal to white powdery copper sulphate. ठीक है, याद रखोगे अब तो, अब तो याद रखोगे। क्या कहते हो, ब्लू से व्हाइट में चेंज कर देता है, कितना जबरदस्त चेंज है, और वाटर को क्या कर दे रहा है, रिलीज। तो ये है गजब की property of dehydrating property of sulphuric acid. Concentrate sulphuric acid कर पाता है, डाइल्यूट नहीं कर पाता है। आइए एक और एग्जांपल से देखते हैं। क्या सिर्फ ये वाटर क्रिस्टलाइजेशन रिमूव करता है? ना ना, अभी आगे रुक जा। अगर कोई कार्बोहाइड्रेट है, जैसे कि कोई ग्लूकोज है, कोई शुगर है, कोई सेल्यूलोज है, इवन पेपर, कॉटन वुड, इनमें से भी कोई सब्सटेंस है, पेपर, कॉटन वुड, ये एग्जांपल्स हैं कार्बोहाइड्रेट्स के। कार्बोहाइड्रेट्स की खास बात क्या होती है, इनमें कार्बन होता है, हाइड्रोजन होता है और ऑक्सीजन होता है, CHO होता है। क्या कार्बोहाइड्रेट्स में, हर कार्बोहाइड्रेट में CHO होगा पक्का, ये तीन एलिमेंट्स होंगे इसके अंदर, तो इनसे भी रिएक्ट कर जाता है। हाँ, इनसे भी रिएक्ट कर जाता है और इनको ब्लैक स्पॉन्जी मास में कन्वर्ट कर देता है। क्या पैदा करता है? Black spongy mass of carbon. आइए इस रिएक्शन को भी ध्यान से देखिएगा, ये भी एक वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। ये रहा, देखिए, ये है केन शुगर।
केन शुगर, ये रहा एक तरह का कार्बोहाइड्रेट। हाँ, कार्बोहाइड्रेट होता है केन शुगर। अब देखिए इसके साथ क्या करेंगे, इसको अगर sulphuric acid, concentrated sulphuric acid से रिएक्ट कराएंगे, देखिए क्या बच रहा है। ध्यान दीजिए, मैंने यहां पे एरो के ऊपर लिखा है कि it is passed over the sulphuric acid, तो क्या होगा? देखिए 12 मॉलिक्यूल ऑफ कार्बन, कैसा दिखता है ये? ये एक ब्लैक रंग का, क्या कौन से कलर का कंपाउंड है ये? ये एक ब्लैक रंग का चारकोल है। तो black spongy mass of carbon is produced and water is released. Water को तो वो उड़ा डालेगा, ठीक है, पानी उसका सबसे प्यारा दोस्त है। किसका? सल्फ्यूरिक एसिड का। कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड पानी को कहीं नहीं छोड़ता है, किसी रूप में नहीं छोड़ता है। वो कहता है पानी के अंदर जो मेरे दो एलिमेंट्स हैं, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, अगर कहीं मौजूद हैं वह सब मेरे दोस्त हैं और उन सबको वो एब्जॉर्ब कर लेता है, इसीलिए उसको कहते हैं डिहाइड्रेटिंग एजेंट। इसका मतलब ये हुआ अगर कोई ऑर्गेनिक एसिड हो या कोई ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक मतलब जो नेचर में पाए जाने वाले एसिड्स, ठीक है, जैसे सिट्रिक एसिड, ठीक है, तो ऑर्गेनिक एसिड को भी वो डिहाइड्रेट कर सकता है। मतलब जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं जिसमें पानी है या पानी के एलिमेंट्स हैं, उन सबको, ये दोनों रिएक्शन इंपॉर्टेंट था, उन सबको क्या करता है वो डिहाइड्रेट कर सकता है। चलिए अगला देखते हैं कैसे वो इनसॉल्युबल सल्फेट्स बनाता है। ये एक वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन होगा, ये test of the sulphuric acid में भी काम आने वाला है। थोड़ा ध्यान से देखिएगा इस रिएक्शन को। क्या प्रोड्यूस करता है? इनसॉल्युबल सल्फेट्स प्रोड्यूस करता है। सल्फ्यूरिक एसिड अगर रिएक्ट कराया जाए किसके साथ? लेड के साथ, बेरियम के साथ और कैल्शियम के साथ। ध्यान दीजिएगा ये तीनों सॉल्ट्स लेड, बेरियम और कैल्शियम के सल्फेट के साथ रिएक्ट कराएंगे तो इनका क्या बनाएगा? इनका एक प्रेसिपिटेट फॉर्म करेगा। ये रहा रिएक्शन, बेरियम क्लोराइड है, बेरियम क्लोराइड है, reacts with concentrated concentrated sulphuric acid produces barium sulphate. Arrow लगना होना चाहिए यहां पर, which is a white precipitate. हाँ, ये एक व्हाइट रंग का क्या है? प्रेसिपिटेट है, बेरियम सल्फेट। क्या ये रिएक्शन कैल्शियम के साथ करेंगे तो क्या होगा? तब भी यहां पे ये आएगा कैल्शियम सल्फेट आएगा, वो भी एक व्हाइट रंग का प्रेसिपिटेट होगा। और अगर लेड के साथ करेंगे तो भी यहां पर सेम व्हाइट प्रेसिपिटेट ही बनेगा। तो इन तीनों के साथ सेम रिएक्शन है, एक रिएक्शन याद करना है, ये ये रिएक्शन याद करना है। और साथ में प्रोड्यूस कर रहा है HCl, जी HCl गैस प्रोड्यूस कर रहा है। HCl तो आप याद ही होगा, एक एसिडिक गैस है। तो ये इसका एक इंपॉर्टेंट टेस्ट है कि ये सल्फ्यूरिक एसिड है, ये टेस्ट भी है। आइए दोनों एसिड्स, हमने डाइल्यूट एसिड के बारे में पढ़ा, कॉन्सेंट्रेटेड एसिड के बारे में पढ़ा। और ये दोनों में डिफरेंस जाने। डाइल्यूट मतलब जिसमें पानी ज्यादा है और एसिड कम है, तो जो डाइल्यूट एसिड है वो जल्दी आयनाइज हो जाता है और एक स्ट्रॉन्ग एसिड की तरह काम करता है, जबकि कॉन्सेंट्रेटेड एसिड में आयंस नहीं होते हैं, इसलिए वो कमजोर एसिड है, वीक एसिड है। ये एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है तो ऑब्वियस बात है ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है। Don't act as oxidising agent. याद रखिएगा मैंने जो पॉइंट अभी थोड़ी देर पहले कराया था कि कॉन्सेंट्रेटेड Sulphuric Acid ही एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऑक्सीजन ऐड करता था। याद होगा, एग्जाम्पल याद आया कि कार्बन को कार्बन डाइऑक्साइड बनाता था, याद है, कॉपर को यस कॉपर सल्फेट बनाता था, तो ऑक्सीडाइज कर देता है कौन, डाइल्यूट नहीं, कॉन्सेंट्रेटेड। याद रख लीजिए कॉन्सेंट्रेटेड Sulphuric Acid ऐसा कर सकता है, वो एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है और ये ड्राइंग एजेंट भी नहीं है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट भी नहीं है, जबकि ये दोनों ही है, ये ड्राइंग भी करता है और डिहाइड्रेट भी करता है। अब तो आप डिफरेंस दोनों का जानते हैं, ड्राइंग और डिहाइड्रेटिंग का। किस काम आता है Sulphuric Acid? Sulphuric Acid बहुत सारे चीजें बनाने में काम आता है, ढेर इतनी चीजें लिखूंगा कि आप थक जाएंगे, बोर्ड पूरा भरा हुआ दिखाई देगा आपको, सच में इतनी कमाल का एसिड है, इसीलिए तो उसका नाम है बादशाह ऑफ केमिकल्स। हाँ भाई, किंग ऑफ केमिकल्स चैप्टर के बिगनिंग में बताया था, हाँ लेसन के बिगनिंग से ज्वाइन किया हुआ है ना, तो जरूर आप जानते होंगे, मैंने लिखा था किंग ऑफ केमिकल्स। तो क्या क्या बनाता है? हेलोजेंस बनाने में काम आता है, हेलोजेंस सॉल्ट फॉर्मर्स, ठीक है, तो carbon dioxide, sulphur dioxide, sulphur trioxide, हाँ एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल करने में काम आता है, मेटल्स जो कि कंपाउंड लीचिंग में काम करते हैं, यस मेटल की सल्फेट्स को यस रिमूव करने में काम करता है, मेटल को प्योर बनाने में काम आता है, मेटल की सरफेस को जो इम्प्योर लेयर से ढक जाती है, यस मेटल की सरफेस को ऊपर को क्या करता है, पिकल करने काम आता है। पिकलिंग मतलब होता है टॉप की सरफेस को क्लीन करने के काम आता है जी, टॉप की सरफेस को क्लीन करने काम आता है। इंडस्ट्री में किस काम आता है? ढेर सारे फर्टिलाइजर बनाता है, जैसे सुपर फॉस्फेट, हाँ अमोनियम सल्फेट। एक्सप्लोजिव बनाने में काम आता है, जैसे टी एन टी, ट्राई नाइट्रोटोलिन, हाँ एक भयंकर एक्सप्लोजिव है, पिक्रिक एसिड बनाने में काम आता है। अब आइए, ये तो यूजेस हो गए, फिर से आइए और देखते हैं टेस्ट फॉर Sulphuric Acid. तो ये टेस्ट तो अभी आपने मेरे साथ देखा था, ये टेस्ट मैंने अभी जिक्र किया कि बेरियम क्लोराइड अगर रिएक्ट करेगा, याद रखिएगा बेरियम होगा या लेड होगा या कैल्शियम, तीनों हो सकते हैं, तीनों, ये तीनों अगर में से कोई भी रिएक्ट करेगा तो क्या करेगा, इनके सल्फेट्स बनेंगे, ये सल्फेट वाइट रंग के प्रेसिपिटेट होंगे। ये प्रेसिपिटेट क्या होता है भाई? प्रेसिपिटेट एक इनसॉल्युबल कंपाउंड होता है जो नीचे जाके सेटल डाउन हो जाता है, बैठ जाता है, आगे जाके डिसॉल्व नहीं होता है। आप उसको कितना भी घुमाइए, स्टीयर करिए, नहीं होगा। और यही होता है बेरियम सल्फेट के साथ भी, बेरियम सल्फेट इनसॉल्युबल रह जाता है। इस पे चाहे तो आप मिनरल एसिड डाल के देख दो, आप इस पे चाहे तो एसिड डाल दो, हाँ हाइड्रोक्लोरिक एसिड डाल दो, नाइट्रिक एसिड डाल दो, कुछ नहीं होगा, इट रिमेन्स इनसॉल्युबल। और दूसरा टेस्ट क्या है?
ये वाला टेस्ट भी मैंने याद कराया है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, मैंने मार्क भी किया है अभी थोड़ी देर पहले। ये रिएक्शन मैंने बताया कि यहां पर वो कॉपर को कॉपर सल्फेट करता है, oxidising property, yes oxidising agent के रूप में काम करता है कॉन्सेंट्रेटेड Sulphuric Acid. ध्यान दीजिएगा, ये कॉन्सेंट्रेटेड Sulphuric Acid को ऑक्सीडाइज करता है। तो इसमें निकली जो सल्फर डाइऑक्साइड होती है, हाँ ये रिएक्शन वेरी इंपॉर्टेंट है, मैं पीछे भी दिखा चुका हूं। ये जो सल्फर डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रही है, इसका टेस्ट हम कर सकते हैं। ये सल्फर डाइऑक्साइड ही Sulphuric Acid की पहचान है, ठीक है, क्योंकि हमें Sulphuric Acid पहचानना है। अगर सल्फर डाइऑक्साइड में पोटेशियम डाइक्रोमेट सोल्यूशन मिला देंगे तो वो ग्रीन कलर का हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सल्फर डाइऑक्साइड रिड्यूसिंग का काम करता है। ये ग्रीन क्या है? क्रोमिक सल्फेट है एक्चुअली, ठीक है। क्या क्रोमिक सल्फेट पैदा होता है ग्रीन रंग का, जिसकी वजह से उसका कलर ग्रीन हो जाता है। एक और टेस्ट बता देता हूं, कॉन्सेंट्रेटेड Sulphuric Acid को अगर हीट करेंगे, वो भी घर के नमक में हीट कर देंगे। हाँ भाई, घर का नमक, जो आप टाटा नमक खा रहे हैं उसकी बात कर रहे हैं, NaCl sodium chloride, ये भी रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। सोडियम क्लोराइड के साथ अगर रिएक्ट करेंगे तो ये व्हाइट फ्यूम पैदा करेगा और एक एसिड सॉल्ट पैदा करेगा। सर आपको कैसे मालूम ये एसिड सॉल्ट है? मैंने बताया था आसान टेस्ट, जिस कंपाउंड में बीच में H लिखा हो, हाँ हाँ, तो उससे समझ जाया करिए। ये देखिए दोनों तरफ क्या है, मेटल नॉन मेटल, बीच में हाइड्रोजन लिखा है, समझ जाया करिए एसिड सॉल्ट है। तो एक एसिड सॉल्ट प्रोड्यूस कर रहा है और ये व्हाइट कलर का, डेंस व्हाइट कलर का फ्यूम पैदा करेगा। इसको अगर रिएक्ट करा दें किससे, इसको, यस, इस HCl को जो व्हाइट फ्यूम्स के रूप में निकल रहा है, इसको glass rod dipped in ammonium hydroxide से रिएक्ट करा दें तो व्हाइट फ्यूम जो निकल रहा था एक्चुअली में वो अमोनियम क्लोराइड का था। और ये इसका टेस्ट भी है, ठीक है, टेस्ट फॉर Sulphuric Acid. तो इन दिस वे आपने पूरा चैप्टर, यस पूरा चैप्टर एक शॉट में, मैंने आपको बार बार कहा you have very very precious time, और अपने टाइम को कहीं बर्बाद मत करिए। अगर आपको लगता है कि आपने अपने लिए कोई यस टारगेट सेट कर रखा है लाइफ में टेंथ के बोर्ड के लिए, तो मैं हूं आपका उस टारगेट को रीच कराने वाला। यस, मैं दूंगा आपका साथ। यस, मैं आपको प्रॉमिस करता हूं, आपने पूरी शिद्दत के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ मेरे सारे लेसन वीडियो देखे, सारे सब्जेक्ट्स के लेसन वीडियो देखे, तो आपकी मंजिल और मेरी मंजिल एक है। यस मेरे superstars, my and your targets are same. मेरी मंजिल है तुम्हें मंजिल तक पहुंचाना। यस, मेरी मंजिल तुम्हारी मंजिल है, इसलिए मैं तुम्हारे लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं। आप जितनी भी मेहनत करोगे उसकी दो गुना ज्यादा मेहनत मैं करूंगा। यस, देख लीजिए, मैं I am sweating just because of your energy, your love that you have given me. आपके प्यार में यस मेरे पास इतनी एनर्जी आ जाती है कि इतने लेसन्स लेने के बाद भी I am tireless. So thank you and keep loving, keep blessing and एक विश्वास करिए, अगर आपने मेरे साथ ईमानदारी से फॉलो किया, शिद्दत से फॉलो किया, तो मैं आपकी मुसीबत में आंख बंद करने पर भी कोशिश करके देखो, मेरा ईमानदारी से पूरा लेसन वीडियो देखो और फिर आंख बंद करके मुझसे पूछो कि sir Tarun Rupani जी, sir Tarun Rupani जरा इसका आंसर बताइए। देख लीजिए, मैं ना आऊं आपके माइंड में और मेरी आवाज ना आए तो वीडियो देखना बंद कर दीजिएगा। तो चलिए, thank you and love you for all that that you have shown me. आपने ही मुझे इस, इस, इस लायक बनाया कि मैं आपके साथ इतना कॉन्फिडेंस के साथ बोल सकता हूं। तो thank you and love you and God bless you all. Take care, bye.